नमस्कारम सद्गुरू मैं पुनर जन्म के बारे में सद जानना चाहती हूँ अपनी एक फिल्म में मैंने एक रोल निभाया है जो पिछले जन्म के गुणों के साथ फिर जन्म लेती है क्या ऐसा संभव है? नमस्कारम काजल जब आप पुनर जन्म की बात करती हैं तो दरसल आप ये पूछ रही हैं कि मरने के बाद क्या होता है कुछ चीजें आप अपने अनुभों से ही जान पाएंगी मुझे यकीन है कि आप उसके लिए तैयार नहीं है नहीं मैं चाहता हूँ कि आप उस दिशा में जाएं अगर मैं आप से कहूँ कि पुनर जन्म होता है तो आपके पास क्या विकल्ब है? उस पर विश्वास करना ये ना करना है ना? अगर आप मेरी बात पर विश्वास कर लेती हैं तो आपके पास बस एक कालपनी कहानी होगी अगर आप अविश्वास करती हैं तो आपके पास इंकार करने के लिए कुछ होगा दोनों रूपों में सिर्फ मनुरंजन होगा और कुछ नहीं, है न? अगर आप वाकई जानना चाहती हैं तो आपको इच्छोख होना होगा अगर आप खुद को लगाने के लिए तयार हैं तो जानने का एक रास्ता है मेरे जीवन में ये एक जीवित हकीकत है मेरे पिछले तीन जन्म एक ही स्थान पर एक ही काम पर और कुछ हब तक उन्हीं लोगों के साथ रहे हैं जब तक ये आपके अनुभव में एक हकीकत नहीं बन जाता आपको इस बकवास पर विश्वास नहीं करना चाहिए किसी चीज़ पर विश्वास मत कीजिए किसी चीज़ पर अविश्वास मत कीजिए लेकिन अगर आप बस खुद पर ध्यान दें तो आप देख सकती हैं कि आपका जो शरीर है उसे आपने धीरे-धीरे जमा किया है तो आपका शरीर असल में इस धर्ती का एक टुकडा है आपका मन उन प्रभावों का एक धेर है जिन्हें आपने एक खटा किया है तो असल में वो क्या है, जो भोजन और सूचना के इस धेर को मन और शरीर के रूप में जमा करता है? वो आयाम जन्म और मृत्यू से परे है. आप एक बार फिर दूसरा शरीर और दूसरा मन इखटा कर सकते हैं, मगर मूल रूप से जीवन वही होता है. ये एक ही भात है. तो जब जीवन की बात आती है, तो आपको समझना चाहिए, कि मेरा शरीर और तुम्हारा शरीर जैसी कोई चीज होती है, मेरा मन और तुम्हारा मन जैसी कोई चीज होती है, मगर ऐसी कोई चीज नहीं होती कि मेरा जीवन और तुम्हारा जीवन. जीवन पकड़ रखा है। योग का पूरा विज्ञान यही है कि इस जीवन को जबर्दस तरीके से बहतर कैसे बनाएं ताकि इस जीवन की गुंजाईश और फैलाव उतना हो सके जितना संभव है।